Hello friends, welcome back to my channel Deepa complete nursing classes. आज हम देखेंगे diagram for management of neonate with seizure. यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। तो आइए हम देखते हैं identify and characterize the seizure. सबसे पहले हमें क्या करना है, जो नियोनेट हमारे पास आया है हमें आइडेंटिफाई करना है कि उसे सीज़र ही आ रहे हैं। जब हमें आइडेंटिफाई हो जाएगा कि जो नियोनेट हमारे पास आया है उसको सीज़र आ रहे हैं, तो then उसके बाद हम करेंगे secure airway and optimize breathing, circulation and temperature. सबसे पहले हम उसका एयरवे सिक्योर करेंगे क्योंकि उसे सीज़र आ रहे हैं जिसमें एस्पिरेट करने के चांसेस रहेंगे, जिससे बेबी की डेथ भी हो सकती है। इसलिए सबसे पहले हम उसका एयरवे सिक्योर करेंगे, then हम उसका सर्कुलेशन एंड टेम्परेचर को मेंटेन करेंगे। एंड इसके बाद भी यदि उसके सीज़र कंटिन्यू बने हुए हैं तो हमें क्या करना है, start O two if seizure continue. हम ऑक्सीजन स्टार्ट करेंगे यदि उसके सीज़र कंटिन्यू बने हुए हैं। ऑक्सीजन स्टार्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, secure IV access and take sample for baseline investigation including sugar, haematocrit, sepsis screen and calcium magnesium electrolytes where feasible. जब हमने उसे O2 स्टार्ट कर दी है, यदि उसके सीजर कंटिन्यू बने हुए हैं, उसके बाद हम उसका सैंपल लेंगे जिसमें हमें बेसलाइन इन्वेस्टिगेशन कराने हैं। उसमें क्या क्या कराना है, हमें शुगर कराना है, हिमेटोक्रिट कराना है, सेप्सिस का स्क्रीनिंग करना है उस बेबी की एंड उसके इलेक्ट्रोलाइट्स कराना है। जब हम उसका शुगर टेस्ट करेंगे, if blood sugar less than forty five M G per decilitre, give five M L per K G D ten dextrose. यदि हमने देखा कि जब हमने उसका ब्लड शुगर किया और उसका ब्लड शुगर आरबीएस आया है फोर्टी एम जी से कम आया है, तो ऐसी कंडीशन में हम उसे फाइव एम एल पर के जी से डी टेन डेक्सट्रोज देंगे आईवी, या हम उसे बोलस देंगे। इसके बाद भी यदि उसके सीजर बने हुए हैं, if seizure continue I then हमें क्या करना है, यदि उसके सीजर बने हुए हैं IV phenobarbitone twenty M G per K G over twenty minute. यदि शुगर कर, हमने उसका शुगर देखा, शुगर कम आ रहा है तो हमने उसे डेक्सट्रोज दिया, उसके बाद भी यदि उसके सीजर कंटिन्यू में बने हुए हैं तो हम उसे देंगे आईवी फिनोबार्बिटोन। इसे गार्डिनल भी कहते हैं। ये हमें देना है ट्वेंटी एम जी पर के जी से और ये ओवर हो जाना चाहिए ट्वेंटी मिनट्स में। फिर if no control, यदि फिनोबार्बिटोन देने के बाद भी सीजर कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो हमें वही जो फिनोबार्बिटोन है उसे रिपीट करना है, बट इस बार ten M G per K G till a total of twenty M L twenty M G per K G देना है। मतलब जब तक हमें देना है जब तक ट्वेंटी एम जी पर के जी उसकी बॉडी में चला ना जाता हो। If seizure continue, इसके बाद भी यदि सीजर बने हुए हैं तो give phenytoin twenty twenty M G per K G over twenty minutes. यदि फिनोबार्बिटोन हमने दिया, उसके बाद हमने रिपीट उसे फिनोबार्बिटोन भी दिया, उसके बाद भी यदि सीजर कंटिन्यू बने हुए हैं तो हम उसे ऐसी कंडीशन में फिनोटोइन देंगे और फिनोटोइन का डोज रहेगा ट्वेंटी एम जी पर के जी।
ये भी ओवर ट्वेंटी मिनट में हो जाना चाहिए। After control of seizure initiate maintenance dose. यदि फिनोटाइन देने के बाद उसके सीजर कंट्रोल हो जाते हैं तो ऐसी कंडीशन में हम उसे मेंटेनेंस डोज स्टार्ट करेंगे। But if seizure are uncontrolled, यदि सीजर कंट्रोल नहीं हुए हैं तो हमें क्या करना है, refer to a higher centre for further management. Higher centre पर उसे रेफर करना है ताकि उसका फर्दर मैनेजमेंट हो सके। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.